So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ Cancer साइन के लिए, जिनके भी सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में कर्क राशि आती है, तो कैसा रहेगा आपका October Month. ये डिटेल रीडिंग है गाइस। ओके सो यस, अगर आप न्यू हो चैनल पे तो रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना। इस रीडिंग को ज़रूर लाइक करके क्लेम करना। ओके, एंड पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके सो गाइस, टैरोट के थ्रू देखेंगे हम स्टार्टिंग ऑफ द मंथ सबसे पहले आपका कैसा रहेगा। ये जो मंथ है October का, वैसे भी फेस्टिव सीजन है गाइस, है ना। सो, कैसा रहेगा ये फुल October Month का फर्स्ट, मतलब starting of the month. Okay, so यहाँ पे है the star card, wow amazing. So कैसा रहेगा आपका starting of the month. Okay, fool card है यहाँ पे, ग्रेट। सो Cancer साइन, जिनका भी zodiac साइन Cancer है, सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में, मीन्स कर्क राशि, October Month का मिड ऑफ द मंथ कैसा रहेगा आपके लिए? किंग ऑफ स्वॉर्ड्स, ओके, यहाँ पे है आपके लिए five of swords. So end of the month कैसा रहेगा आपके लिए Cancer? Okay, five of wands और the chariot card. So bottom of the deck is guys, यहाँ पे फोर ऑफ स्वॉर्ड्स है, मिडल एनर्जीज है यहाँ पे सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स की। सो, क्या एनर्जीज आने वाली हैं आपके लिए, क्या आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो इस फुल मंथ में? सो ओवरऑल मंथ की जो एनर्जीज हैं वो हैं यहाँ पे फोर ऑफ स्वॉर्ड्स और सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स की। ओके, कहीं ना कहीं इस मंथ में गाइस मैं आपको कहूँगी लड़ाई झगड़े फाइट्स जो हुई हैं उससे हीलिंग का टाइम है ये। आपको कहा जा रहा है आपको बहुत सारी चीज़ों ने हर्ट किया है पास्ट में या अभी भी कर रहेंगी इस मंथ में, ठीक है, थोड़ा। और हाँ, थोड़ा आपको कहा भी जा रहा है खुद से भी एफर्ट्स चालो, हील हो, ठीक है। हीलिंग मीन्स अपने आप को रिलैक्सिंग एनर्जीज में भेजो। कहीं ना कहीं कन्फ्यूज़न चल रही है आपकी माइंड में किसी ना किसी चीज़ को कि मुझे छोड़ देनी चाहिए इस सिचुएशन या इसमें आगे और बढ़ना चाहिए। कोई ना कोई सिचुएशन है यहाँ पे जिसकी वजह से आप कंफ्यूज हो, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं उसकी वजह से फाइट्स हो रही हैं आपकी लाइफ में। ओके, मतलब आप या करियर में हो सकता है, दो ऑप्शंस हैं कि इसमें आगे बढ़ा जाए यही जॉब के साथ या कोई और जॉब ले ली जाए, कोई रिलेशनशिप हो सकता है, ठीक है।
तो यहाँ आपको कहा जा रहा है इस टाइम आप, उस टाइम आपको या इस टाइम आपको बहुत सारी चीज़ें हर्ट की हुई हैं। ये मंथ में भी आपको हीलिंग करने का मौका मिलेगा अपना। फुल अपने आप को रिलैक्सिंग एनर्जीज में लेके जाओ, रिलैक्स रहो, ठीक है। जो हो रहा है भगवान की कृपा से हो रहा है, ठीक है, आपने कुछ नहीं किया उसमें, ओके। सो स्टार्ट जो आपके लिए राशियां हैं वो मैं आपको बता दूं ओवरऑल मंथ में Gemini, Libra, Aquarius sign, okay. So starting of the month Cancer sign आपके लिए कैसा रहेगा? यहाँ पे दोनों ही मेजर अरकाना हैं और यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है स्टार कार्ड और second is the fool card. So yes, मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि कहीं ना कहीं आपकी विश फुलफिलमेंट दिख रही है, कहीं ना कहीं आपकी इच्छा पूर्ति स्टार्टिंग ऑफ द मंथ में दिख रही है। आप कुछ बाय करना चाह रहे हो, आपकी वो इच्छा पूरी होगी, आपने वो बाय कर लिया। कोई चीज़ हो सकती है, कोई कोई कुछ भी हो सकता है। आप हीलिंग करना चाह रहे हो बहुत टाइम से और आप हीलिंग नहीं कर पा रहे थे, तो इस टाइम आपके लिए बहुत अच्छा टाइम बना हुआ है। आपकी हीलिंग होते हुए दिख रही है यहाँ पे मुझे, ओके। एंड ऑल्सो मुझे यहाँ पे फूल कार्ड की एनर्जी शो कर रही है। कहीं ना कहीं आप अपनी लाइफ में आ, कहीं ना कहीं ट्रैवल भी कर सकते हो स्टार्टिंग ऑफ द मंथ में, बहुत आज़ादी फील कर सकते हो, बहुत फ्रीडम आपको मिलने वाली है स्टार्टिंग ऑफ द मंथ में, ओके। एंड आप इस फ्रीडम को फुल एंजॉय कर रहे हो। आप किसी सोलो ट्रिप पे भी जा सकते हो, अकेले कहीं ना कहीं ट्रैवल कर रहे हो आप, ठीक है। तो यस, वो ट्रैवलिंग भी आपके लिए हैप्पीनेस प्रोवाइड करने वाली होने वाली है स्टार्टिंग ऑफ द मंथ में। और आपके पास अगर कोई डॉग है तो यस, आप उस डॉग के साथ ट्रैवल कर रहे हो या कहीं ट्रैवल करने गए, आपका एक फ्रेंड बन गया, वो है dog, okay. <laughs> So yes, puppy या फर बेबी, ओके। सो जो भी लोग चाहते हैं फर बेबी अडॉप्ट करना, so starting of the month is a good time for you. So yes, आप फर बेबी अडॉप्ट कर सकते हो। आप अगर नेम फेम चाहते हो, फेमस होना चाहते हो, तो starting of the month is a good time for you, okay. Aquarius and Aries राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, मीन्स मेष और कुंभ राशि के लोग। या इन एनर्जीज में आप बहुत, आप इंटरनेट पे बहुत टाइम बिताने वाले हो स्टार्टिंग ऑफ द मंथ में, ओके। अब आते हैं गाइस आपके मिड ऑफ द मंथ में। यहाँ पे फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स और किंग ऑफ स्वॉर्ड्स, तो यहाँ पे स्वॉर्ड्स की एनर्जीज हैं, Gemini, Libra, Aquarius sign again यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए, ओके। मतलब मिथुन, तुला या फिर कुंभ राशि के लोग, ओके। सो यहाँ पे आपके साथ किसी की फाइट हो सकती है, ओके। ऐसा नहीं है कि कोई झगड़ा नहीं हो रहा है इस महीने में, तो जिनकी भी कर्क राशि है, आप बहुत अड़ियल बने हुए हो, आप ज़िद्दी हो बहुत, आप स्ट्रेट फॉरवर्ड बात कर रहे हो। अगर किसी को गाली देने का भी आपका लाइक होता ना, आपके हाथों में पावर आ गई, गाली दे सकते हो, तो ऑफकोर्स दे रहे हो आप यहाँ पे, ओके। और बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बात कर रहे हो, जो है मन में वो मुंह पे बोल रहे हो, जिसकी वजह से कुछ लोग हर्ट हो सकते हैं और यस लड़ाई झगड़ा हो सकता है, ओके।
फाइव ऑफ swords, but हाँ आप उस फाइट में जीत रहे हो, आप उस लड़ाई झगड़े में जीत रहे हो। और यस, जो भी लोग थे आपके साथ लड़ रहे वो यहाँ पे हार मान के भाग रहे हैं। Okay, so end of the month five of wands है अगेन, और यहाँ पे चैरियट कार्ड है। ये कंपटीशन, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम भी हो सकता है सोलह से पच्चीस तारीख के बीच बीच में किसी का। ओके, सो किसी ना किसी का कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम भी हो रहा है, या फिर ये फाइट दस पंद्रह, दस बारह दिन चलने वाली है आपकी, तो लड़ाई झगड़ा होता हुआ मैं देख पा रही हूँ यहाँ पे। ओके, सो ऑल्सो मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ कहीं ना कहीं ट्रैवल कर रहे हो गाइस, अलग रिलीजन कास्ट के पर्सन के साथ आप रिलेशनशिप में हो, तो रिलेशनशिप में फाइट हो रही है, ये भी हो सकता है। ओके, तो यस, यहाँ पे ये एनर्जीज बनी हुई हैं आपके लिए। Cancer साइन और Aries, Leo, Sagittarius last end of the month में आपके लिए राशियाँ इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। ओके, सो यस गाइज, ये है आपके लिए फुल टैरोट के थ्रू एनर्जीज। और अब मैं आपके लिए गाइडेंस देखूंगी। ओके, इसके बाद एंड आई होप इस रीडिंग को आप लाइक करके जाओगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे। अगर आपको क्रिस्टल बाय करने हैं, कोई भी टाइप का क्रिस्टल, तो आप ले सकते हो, ठीक है। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे आप मुझे डीएम कर देना, मैसेज कर देना, तो वहाँ से मैं आपको इन्फॉर्मेशन डिटेल्स दे दूँगी। ओके, सो यस, यहाँ से क्या एनर्जीज आ रही हैं, क्या आपके लिए एनर्जीज हैं यहाँ से, ये मंथ कैसा रहने वाला है for Cancer sign. Okay, deceit, seven of swords भी आया था, बट मैंने उसका मतलब मुझे लगा था कि नहीं लड़ाई झगड़ा और फाइट हो सकती है, बट नहीं नहीं नहीं, पेशेंस रखो गाइज, ऑल टाइड अप। ये तीन कार्ड आए हैं आपकी रीडिंग में, मेरे हाथ में ये दोनों कार्ड साथ में आए, तो मैजिशियन एंड द मिरर। यहाँ भी ऐसा दिख रहा है कहीं ना कहीं आपको लग रहा है आपके साथ धोखा हुआ है, पैसे की चोरी, ठीक है, चकारी यहाँ पे हो सकती है आपके साथ इस मंथ में, आ, तो आपको बच के रहना है, धोखाधड़ी आपके साथ हो सकती है, बट पेशेंस रखो, सब कुछ बंधा हुआ है, कर्मों का बंधन कोई नहीं तोड़ पाया है। या आपने पिछले जन्म में कुछ बड़े बुरे कर्म किए हैं जो ये सब चीज़ें आपके साथ हो रही हैं, या फिर आपके साथ ये इसलिए जो भी ये पर्सन कर रहा है ना, ये जो भी पर्सन करेगा आपके साथ वो भुगतेगा ज़रूर। Okay, so yes, all tied up की एनर्जीज हैं। मैजिशियन एंड द मिरर की एनर्जी शो करते हैं कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में आपको मैनिफेस्टेशंस करने के लिए बोला जा रहा है। मैनिफेस्ट करो गाइस पॉजिटिव चीज़ें अपने लिए। ओके, आपको ज़रूर सब कुछ मिलेगा जो आप मांग रहे हो। 53 नंबर इंपॉर्टेंट होता है, 8 नंबर, 25, 7, 16 या 7 नंबर या 25 और 5 नंबर इंपॉर्टेंट होता है। 7 और 7 नंबर ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिख रहा है, या फिर ट्रिपल सेवन भी हो सकता है, ठीक है। सो ये एनर्जीज आपके लिए दिख रही हैं फॉर Cancer साइन।
और आप ज़रूर अपने सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड को ज़रूर देखना। Okay so yes, uh, Cancer sign आपके लिए जो मंथ है October का, इसमें न्यू मून क्या एनर्जीज लेके आ रहा है। Okay, you are very close to achieving your goals. So आप बहुत क्लोज हो, बहुत करीब हो अपने गोल्स को अचीव करने में लगे हुए हो। ओके सो यस, आपको कहा जा रहा है करते रहिए जो कर रहे हो आप, ठीक है, आप बहुत करीब हो। जो भी ये फुल मून आएगा वो क्या लेके आ रहा है, वो है यहाँ पे meditation and contemplation. Okay so guys, meditate करो, कॉन्टम्पलेट करो इस फुल मंथ में, आपके लिए गाइडेंस है। न्यू मून इन पाइसेस की एनर्जीज आई हैं आपके लिए। ओके, फुल मून आपको ये गाइडेंस दे रहा है यहाँ पे। एंड ओवरऑल जो एनर्जीज है न्यू मून और फुल मून की वो है it's time to take action, new moon in Aries. So action लेने की यहाँ पे आपको ज़रूरत पड़ सकती है। सो एक्शन लीजिए अपनी तरफ से, जो भी आप चाहते हो वो आपको ज़रूर मिलेगा। ओके एंड यहाँ पे मैं देख लेती हूँ गाइडेंस क्या है आपके लिए लास्ट में। गाइडेंस क्या है फॉर Cancer साइन, जो भी आएगा गाइस। ओके ओके सो यहाँ पे सेरेनोसिस गॉडेसेस हैं। सो ये शो कर रहे हैं कहीं ना कहीं लाइफ फोर्स, कहीं ना कहीं आपको कहा जा रहा है इस मंथ में आपको अपना पैशन को, ड्राइविंग पैशन को एक्सप्रेस करने की ज़रूरत है, बिकॉज इस मंथ में, October Month में Cancer साइन वालों की बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन बढ़ रही है। लोग इनकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, आप लोगों की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हो, आपकी पावर्स इंक्रीज हो रही हैं sensual and sexual. Okay so yes, वो आपको पावरफुल बना रही हैं इस मंथ में। सो आप उनको यूज़ करो किसी अच्छे वे में, बट अगर आपको लगता है कि आपको इसी वे में यूज़ करने हैं तो it's on you. Okay so Diana है यहाँ पे फोकस्ड इंटेंशंस बनाए रखने के लिए कहा जा रहा है, जो भी आप कर्म कर रहे हो करते रहो, ठीक है, और डीपली, uh, इंटेंशन, फोकस्ड इंटेंशन के साथ करो। Think about what you desire, वो स-, करो जो आपको आपकी इच्छाएँ हैं, ठीक है, एंड अपनी इच्छाओं के बारे में सोचना स्टार्ट करो and set your sights high, expect the best possible outcome guys. Okay, expect करिए बेस्ट पॉसिबल आउटकम ही आपको मिलेगी, ठीक है। लास्ट में, एंड में बस आपको फोकस्ड रहना है, अपने इंटेंशंस को फोकस्ड रखना है। ओके सो अभी के लिए इतना ही guys. Har Har Mahadev, Radhe Radhe. Personal reading के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके सो अभी के लिए इतना ही। Cancer sign, Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye guys.